वो था हवस का भूखा इसी के चलते उसने अपनी सगी बेटी के साथ भी किया था। वो था और वहाँ इस धंदे की शुरात हुई थी। जब रन अगवा की गई हिंदू महिलाओं की यौन गुलामी और यौन भ्यापार को शाह ज्वा आश्रेत देता था। और अकसर मंत्रियों और संबंधियों को पुरसकार स्वरूपने को हिंदू महिलाओं को दे दिया करत था। ये नरपुरुश्य औवानाचार की तरफ इतना आकरशित और उटसाहित था की हिंदू महिलाओं का मीना बाजार लगाया करता था। जहां तक उसके महल में भी ये बाजार सजाया जाता था। इतिहासकारों की माने तो उनके हिसाब से यहां लगने अले मीना बाजार यहां अगवा कर लाई गई सेकडो हिंदू माहिला उंक्रे विक्रे हुआ करता था। एक में अपनी रूच दिखाएं तो वो उसका प्यार ही कहा जाएगा। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि मुम्ताज का नाम मुम्ताज महल था ही नहीं बलकि उसका असली नाम अरजुमंद बानो बेगम था। और तो और जिस शाह जहां और मुम्ताज के प्यार के पूरी तो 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 मुम्ताज से शादी के बाद ही शाह जहां ने और तीन शादियां क्यूंकि? आपको बता दे कि शाह जहां की साथ पत्नियों में सबसे सुन्दर मुम्ताज नहीं बलकि इस श्रत बानो थी जो कि उसकी पहली पत्नी भी थी। इससे वी घिनोनी हरकत यह है कि मुम्ताज से शादी करते वक्त वो कोई कुवारी लड़की नहीं थी बलकि वो पहले से ही श अक्सिडेंट नहीं था बलकि 14 वें बच्चे को जन्म देने के दोरान अत्यदिक कमजूरी से हुई थी यानि कि शाह जहां ने उसे बच्चे पैदा करने की मशीन ही नहीं फेक्टरी बना कर मार्च डाला दौट शाह जहां में शंभोग की भूप इतनी थी कि वे हैं अपन अपनी मा की तरह ही दिखती थी चुक की जहारा अपनी मा की तरह ही दिखती थी इसलिए मुम्ताज की मौत के बाद उसकी याद में शाह जहां ने अपनी ही बेटी के साथ में यौन संबंद बनाना शुरू कर दिया इतिहास कारों की माने तो जहारा को शाह जहां इतना प्य और उन्हों है इसे जायज ठैराने के लिए एक अधीज का उध्धरन दिया और कहा कि माले को द्वारा लगाए गए पेड़ का फल खाने का हक है शाह जुहां अपनी बेटी के साथ यौनक्रियाओ का इसकदर आदी हो गया था कि वो जैहराना के किसी भी आशे को भटकने भी नहीं देता था दर्शल अक्बर ने यह नियम बना दिया था मुगिया खानदान की बेटियों की शादी नहीं होगी इतिहासकार इसके लिए कई कारण बताते हैं इसका परिणाम यह होता था कि मुगल खानदान की लड़कियां अपनी जिस मानी भूख मिटाने के लिए कई बार बलातकार भी किया था शाह जहां की राज जोतेश की 13 वर्ष ये लड़की की जहारा ने अपने महल में बुलाकर दोके से नशीला पदार्थ खिलाकर अपने बाप के हवाले कर दिया था जिससे शाह जहां ने 58 वर्ष की उम्र में उस 13 वर्ष की ब्रहमन कया से निक पाल उठाना लाजमी है की क्या ऐसे वहसी और क्रूट ब्यक्ति की कस्में खाकर लोग अपने प्यार को बेईज़त नहीं करते हैं दर्शल ताज महल और प्यार की कहानी इसलिए गड़ी गई कि लोगों को गुमराह किया जा सके और खास कर हिंदों से छुपाई जा सके कि ता तो दोस्तों कैसी लगी आप सब को यह वीडियो हमें कमेंट में जरूर बताएए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेर बाएए